हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर हम अपने NPS के डेटर को कैसे अपडेट कर सकते हैं मालो हम अपने NPS में अपनी नॉमिनेशन चेंज करना चाहते हैं यह माडिफाई करना चाहते हैं अपना अड्रस हम माडिफाइग करना चाहते हैं, अपनी पर्सनल डिटेल हम माडिफाइग करना चाहते हैं, अपना पैन कार्ड अपडेट करना चाहते हैं, अपना अधार कार्ड अपडेट करना चाहते हैं, अपना टी पिन होता है हमारा, आई पिन होता है, उसको चेंज करन ताके वह respective treasury में submit कर दें और दूसरा तरीका है इसका online करने का मैं आपके साथ दोनों तरीके discuss करता हूं सबसे पहला तरीका है form भरने का पर फिर भी मैं आप सिर्क्रेस्ट करूंगा यह form भरने वाल सिस्टम आप ना करें क्यूंकि आजकल COVID-19 की वजह से हमको maximum कम online करना चाहिए अपना आना जाना कम करना चाहिए और जिसमें भी हमारे implies है government implies अगर उनका mobile नंबर सिस्टम में update है तो मैकसिम से मैकसिम कम अपने घर से कर सकते हैं खाली उनके mobile नंबर अपरेट होना चाहिए computer अपने NSDR के software में तो सारी GMO घर बेट के अपने mobile से कर सकते हैं जिनका mobile नंबर अपरेट नहीं है सिर्फ उन्हीं को ही treasuries में फार्म समिट करने की ज़रूरत है तो चलिए हम देखते हैं कि यह फार्म समको मिलेंगे कहां से तो अपना जो भी ब्रोजर को खोल कि हम सर्च मारेंगे गूगल में जाके npscra.nsdl.co.in इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तो हमारे पास एक वेबसाइट खुलेगा क्योंके नेटवर्क का स्पीड बहुत ज्यादा कम रहता यहां पर तो दोस्तो हमारे खुल गया कि इस पर हमको जाना है गवर्नमेंट सेक्टर में गवर्नमेंट सेक्टर में हमने जाना है स्टेट गवर्नमेंट पर क्लिक करना है सेक्टर में थावर्नमेंट जाना है स्टेटर में थावर्नमेंट डहँ खुलेगा इसमें एक आप्शन आएगा फार्म्स करके एफ और एमस इस पर क्लिक करना है इस फार्म्स वाले उप्शन पर हमको वो सारे फार्म्स मिल जाएंगे जो में रिक्वाइर होते हैं अपनी इंफर्मेशन आनलाइन करने के तो इस पर हमको जाना है एन पिएस अकॉंट मेंटेंटनेंस पर इस पर क्लिक करेंगे बस यह फार्म है हमारे फार्म S2, subscriber details change form, form S1, S7, इसे हमारा photo or signature change हो जाता है, फार्म S8 है, यह covering letter है, जब हमने अपना photo change करना है तो इसके बाद हमारा है पैन और अधार, अपडेशन फार्म की फार्म ISS है, इंटर सेक्टर शिफ्टिंग का फार्म है यह, और GOS S3 है, इसमें हम स्कीम preference change form है हमारा, हमें इनमें से maximum हमको form S2, S7, S8 और पैन और अधार की जूरत पढ़ती है, इन दूसरें की जूरत बड़ी कम पढ़ती है, जिसलिए हम आज यहीं discuss करेंगे, subscriber details form पे click करेंगे, तो यह form open जाएगा, इस form के मादियम से, इस तरह से form होता है, छे पेज का form है, इसको हमको अपने black pen से fill करना होता है, इस form से हमारा request for change, correction in subscriber master detail and or re-issue of ipin, tpin, pran card, जो भी हमारी master detail है, मालन हमारा address है, हमारा नाम है, हमारा date of birth है, जो भी हमारा residential address change हो जाता कई बार, कई बार हमारे, आज हम यहां पर post हैं, या हमारा घर आज यहां पर गल्की योर्शिप हो जाते हैं, तो इस form से हमारा चेंज हो जाता है, हमारा कई बार नाम चेंज हो जाता है, क्योंकि मैं कभी कभी ऐसा है कि कोई नाम कोई लोग अपने नाम चेंज करना चाते हैं, तो इस फर्म से वो नाम चेंज हो जाता है, इस फर्म से हमारा ये, हमारा मुबाइल नंबर है, इमेल आडी ये भी चेंज हो जाता है, हमारा अकुपेशन डिटेल चेंज हो जाता है, मालो हम आज कुछ टीचिंग में हैं, कलम फैनेंस में चले जाएं या किसी और चीज में च चेंज करना चाहते हैं, तो इस फर्म को समिट करके हमारा वो बैंक का ठेल पर चेंज हो जाता है, इस फर्म से हमारा जो नोमिनेशन है, मालो आज कोई अनमैरीड इंपलाई है, तो वो शादी से पहले अपने माबाप को रखता है, लेकिन शादी के बाद वो बीदी को भी तो फर्म के माध्यम से वह अपना क्योंकर्ण कर सकता है तो में रिक्तर सकता imagen ये तारवन के माध्यम से यूने में इसक है कि तो अपना की रहर 1700 अबान और परक्षोप मित्रों से कि वो आनलाइन प्रांट डाउनलोड करें और उसी कोई एक उसी का अच्छा सा प्रिंट निकाल के हाड को और पे वही उनका चलेगा उनको रिशू करने की जूट नहीं होती है उनका पैसा बच जाएगा ऐसा करने से इसमें हमारे अडिशनल नमिनेशन फारम होता है हम इसमें NPS में मैक्सिम अपने थ्री नॉमनीज रख सकते हैं वो चाहिए कोई भी हो सकते हैं लेकिन उनका टोटल शेयर जो हैंड़ परसेंट आना चाहिए यह आगया हमारा फारम एस वन वस इस फारम को बलाकिंग से पूरा डिटेल में भरके अपने अपने सिगनेचर करने जहां पर लिखा हुआ है यह सिगनेचर अबलिक थम इंप्रेशन आफ सब्सक्राइबर इसके बाद अपने डीडियो से जो भी अथ्राइज परसने डीड में इसके साथ जो भी चीज हम इसमें माडिफार करने चाहते हमें इसके साथ एक डाकुमेंटरि एविडेंस लगाना होता है तो इसमें बहुती जदा यह डिटेइल्ड फारम है इसमेंने पूरा दिया हुआ है कि कि किस चीज के लिए हमको क्या-κιा कॉम-कॉन से समिट कर देने होते हैं या अगर मारा पहला फारम फारम-S2 प्र अगर सब्सक्राइब अपना फोटू और स्कनेजर चेंज करना चाहता है तो फारम भी इसे निखल जाता है फार्म नहीं होता बिसकल यह एक एक्सल फाइल होती है एक्सल फाइल के मीडियम से एक्सल फाइल बनाके वह उन्होंने टेजरीज में सम्मिट करनी होती है और इसका थेक कोवरिंग लेटर लगता है कोवरिंग लेटर जो हमचा पीडियाफ की फार्मेट में खुलता है कोवर और अधार अप्डेट कराना चाहते हैं तो उसका भी फार्म होता है नेटवर्क का स्पीड बहुत ज्यादा कम है यहाँ पे तभी यह डॉलोड नहीं होगा यह हमारा पैन और अधार जो अप्डेशन फार में यह वाला है लेकिन इसमें एक चीज आपको बताना चाहता हूं कि हम इसमें अधार अभी अप्डेट नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि इसमें सुप्रीम कोड का डिसीजन आया हुआ है कि इन्होंने अन्पेस पे हम अधार पर ही अप्डेट हो पा रहा है और जो पैन नंबर आपने देना है उसमें अपने फस्ट नेम मिटल नेम और लास्ट नेम का खास दियां रखना है क्योंकि जब इसमें पैन नंबर एंटर करते हैं तो वह डिरेक्टरी जाके हमारा इंकम टेक्स डिपार्टमेंट से लिंक ह होता है तो हमसे वेरिफाई होके आता ही कि वैदर ये इसी आदमी का पैन कार्ड है की नहीं है तो फस्ट नेम और लास्ट नेम और मिडल नेम ये बहुत जाता मेंडियर्टरी हो जाता है इसमें मालों किसी ने अपना NPS में नाम लिखा हुआ एक हाली मनीश कुमार उसका फस्ट नेम मनीश लास्ट नेम है कुमार लेकिन उसके पैन कार्ड पर उसका नाम है मनीश कुमार कोतवाल तो उसके साथ लिंक नहीं हो पाएगा क्योंकि दोनु जिगा पर नाम का डिफरेंस आ जाएगा एक जिगा उसका नाम है मनीश कुमार कोतवाल तो यह उसका लिंक नहीं हो पाएगा, इसलिए आप नाम का बहुत ज़्यादा खास ध्यान रखें, जो नाम आपका एक्चुल हर कार्ड में वही डालें इसमें, ने तो यह लिंक नहीं हो पाएगा, यह रहा एक सिस्टम के फार्म भरके आपको अपने डीडियोस को देना है, फिर फर्दर फर्दर वह इसको अपने PAO आफिस में या ट्रेजरी आफिस में देखे, आपका सिस्टम जो भी आपका डिटेल है, वो माडिफाई हो जाएगा, यह लंधी प्रोसेजर है, वो तिकमबर सामें है, हैक्टिक है, इससे ज़्यादा असान तरीका है, आपका आप आर्लाइन खुद किया करेंगे, आर्लाइन करने के तरीका यह है, इसके एक वैपसाइट आता, enps.nsbl.com पे, इस पर जाएं आप, इस पर जाने के बाद यहां पर एक ऐक औक्शन आता है, लाग इन विद प्राण उबलिक आई पिन, इस पर क्लिक करना है, इस पर हमारा यूजर इडी रहता है वह हमारा प्राव नंबर रहता है पासवर्ड हमारा जो आई पीन है वह रहता है और एंटर कप्चा करना है कि यह अप 26 plus one यहां से हम आब स्कस्ट सफ़री लाग इन हो चुके हैं अब यहां देखते हम इसमें क्या क्या कर सकते हैं इसमें एक option हमारा demographic changes मारी demographic changes यही होती है हमारा नाम वग्यारा यही होती है पहला option इसमें register, update, email, ID और oblique mobile इस पे क्लिक करेंगे तो इस option से हमारा जो भी email ID है यह हम कोई mobile number change करना चाहते हैं वह इससे modify हो जाता है माल इसमें मेरा mobile number और email ID दिया हुआ है इसके पर change करना चाहता ह तो मैं edit पे क्लिक करूँगा और यहां से इस पे submit कर दोंगा जो नया अपना mobile number डालके और नई email ID डालके submit करूँगा और यह मेरा update हो जाएगा यह चीज हम अपने NPS की app से भी कर सकते हैं दूसरा है इसमें प्रउब ट्राम डालके बीत्यर्ट इसमें प्रश्ड़ा बीक्र, भी को तो मैंष्यू है पायन इस देखिए दूस्तों इसमें अपना लोगे कर सकते हैं और कि देखित कर दोस्तों तो फायलो अप्शन है इसमें अपलोड फोटो एंड सिनेचर अब मेरा तो इसमें अल्रीड अप्डेटेड है फोटो शिनेचर अगेश्च यूर प्राइज अल्रीड अपलोड़ इन सियरे in case you still need to update the same please contact the CRA मेरा तो अप्डेट है इसमें यह नहीं करने देगा अब दूसरा इसमें एड़ अप्डेट नॉमनी डिटेल्स इस पे क्लिक करेंगे है तो देखिए दोस्तों यहां पर नॉमनी वन आ गया मैरा तो अबी तो मेरा एक ही नॉमनी चल रहा है लेकिन आप जितना भी नॉमनी इसमें मैक्सिमम थ्री जैंज कर सकते हैं नीचे एक उप्शन बटन है दियावा एड का हम एड़ करते जाएंगे ह हम इसने अटमोस्ट थ्री परसंस को एड़ कर सकते हैं तो हम यह सारा काम आर्लाइंग कर सकते हम को यहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है और है इसमें एड़ पर्मनेंट अकॉंट नंबर करना चाहते है रिक्षट स्टेटिस व्हीं क्या है दोस्तों हम इसके बीकाम करते हैं जो हमने आलाइन फोटा अप्लोड किया आलाइन हमने नामनी एड़ किया यह हमने आलाइन पैन अपडेट किया तो आपने एक खली एक step one किया होता है step two उसका treasury से होता है आपने इसको जब ये कर दिया ना यहां से update तो आपने इसके print out निकालके simply treasury को mail करना है मेल तो खेड़ चलती नहीं है आपने इसको treasury समिट कर देना है print निकालके इसका तो वहां से उसको सर्फ अथ्राइज करना होता है आपकी transaction को जब भी आप यहां से कुछ भी करोगे कुछ भी करोगे आप उसके acknowledgement number निगलता है तो उस अक्नालिजमेंट नंबर को आपने परिंट निकालके ट्रेजिमेंट देना है वहां से उसको अथ्राइज कर देते हैं अब मेरे तु recuperates में Verini पैनमर ले तो जिस फैनमर अपट ने नहीं है तो यहां से बड़ी असानी के साथ हो अबडेट कर सकता है और हम जाएंगे back to मेंन्यम कि Demographic में View Maintenance Request Status कि यह वह स्टेटिस है जब भी हम कुछ भी करते हैं कुछ भी टाइक्शन करते हैं हम कि सब्सक्राइब शिफ्ट सब जो भी हम चैंज करते हैं उसका को एक अनलिजमेंट नमबर मिलता है तो पर यहां सब करने सकते हैं सब्सक्राम कर सकते हैं। कि प्रियान काड़र इसम्राइब नहीं करना है नहीं करते हैं, कि पूर्बी में बहुत सारी उप्शन हैं दोस्तों आपप अर्एक इसमें चुकते हैं हो अब भी लिखते परस्च पर्सनल अकाउंट डिटेल्स है इसमें तो बस इसमें यह हर एक चीज इसमें देर रखियापके बैंक डिल्स क्या है या इम्पलाइमेंट क्या इसे की इम्पर। क्या है परसनल डिटेल्स क्या है अगर आपको लगता है कहीं भी आपको माडिफ्ट सिन जूड़त है तो अब यही मक्सिद था कि जो भी हमारे इंपलाइज हैं जिनको यह प्राबलम आती है अपना मुबाइल नंबर अपना इमेल अपना पैन काड अपना अड्रेस अपना नॉमिनेशन चेंज करने में वह कैसे करें वह कैसे आनलाइन कर सकते हैं तो मेरी डिकरस्ट रहेगा कि आप आनल उसके उपर एक डिटेल्ड वीडियो बनानेगी तो यह वीडियो आप अपने सबी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि उनको भी नालिज गेन हो और साथ में इस वीडियो को लाइक भी कर देना और आप जो भी काम करते हैं जिन्दगी में वो महनत के साथ करें और इम कर देता हूं थैंक यू फार वाचिंग